ओके सो अभी तक आप लोग ने मेरे चैनल पे काफी ज़्यदा हैर स्पा से रिलेटेड वीडियो देखे होंगे जो हैर फॉल और अंटी डेंडर्फ से रिलेटेड थे बट आज का वीडियो काफी ज़्यदा डेफरेंट है तो चलिए देखते हैं आज हम लोग लेकर आए हैं लॉरियल का हैर स्पा जो की काफी दा डेंडर्फ को कंट्रोल करता है तो देखिए सबसे पहले मैं हैर स्चेक कर रहा हूं कि हैर स्चेक कितने ज़्यदा ड्रा है और स्कैल्प में ड्राइनेस है या फिर ऑइलनेस है यह पूरी तरह से आप लोग क हम करेंगे hair spa तो जैसे कि मैंने आप लोग को पता है कि आज का hair spa काफी ज़्यादा different है इसमें जो भी product में use करने वाला हो लाइल का है और शायद से आप लोग ने यह hair spa पहले कभी किया हो या फिर नहीं किया हो तो इस वीडियो को देखने से आप लोग को पता चल पाएगा कि आप क्या क्या गलतिया करते हो और आप लोग को क्या नहीं करना चाहिए जिससे हमें अच्छा result मिले तो सबसे पहले हम लोग शैंपू वाश कर रहे है तो जिब आप लोग काफी ज़्यादा पसंद कर रहे है वीडियो तो लाइक कर लिए तो जैसे कि आप लोग देख रहे हो में पास एंपूल से लॉरियल का प्यूरिफाय कॉंसंट्रेंट एंटी डैंडर्फ एंपूल्स जो कि काफी ज़्यादा बहतरी जिल देता है और डैंडर्फ को पूरी तरह क्लीण करता है तो चलिये दिखाता हूं मैं आप किछ तरह इसे यूस करना है तो सबसे पहले हम लोग यूस करें हैं एंपूल्स और ampules को हमें लगाना है scalp में तो scalp में आप लोग को कैसे लगाना है तो ये देखिए आप लोग पहले आप लोग देख सकते हो कि इसमें एक box में आप लोग को six type के ampules मिलेंगे जो कि हमें anti dandruff को पूरी तरह से clean करने काम करेगा तो देखिए हमने एक छोटी सी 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 निकाल ली है और इसे हम यूज़ करेंगे आप लोग को dandruff से related जो भी वीडियो चाहिए मैं काफी ज़्यदा लेकर आया हूँ बट ये काफी ज़्यदा different है तो वीडियो को लाश तक देखना तो देखिए मैंने इसे ले लिया पूरा बाउल में और इस बाउल को आप लोग को directly scalp में नहीं लगाना है क्योंकि अगर direct लगाएंगे तो impuls का जो भी serum जो हमने निकाला है भी वो hairs में अच्छी तरीके से scalp में लगनी पाएगा तो इसमें हम लोग यूस करेंगे laurel का cream bath जो की scalp पर हमें proper तरीके से लग पाएगा तो आप लोग को पता है कि जो हमारा cream बात है वो हम scalp में नहीं लगाते बट जब आप लोग impuls मिक्स करोगे तो आप लोग scalp में लगा सकते हो उसका कोई भी problem नहीं होता है scalp पे तो जैसे कि मैंने बताया कि काफ़ जदा different है तो वीडियो को last तक जरूर देखते रहे ना दोस्तो ताकि आप लोग को कोई भी knowledge मिस ना हो तो देखिए मैंने scalp में लगाना शुरू कर दिया है step by step जैसे partition निकालते हो हम लोग use करते है scalp में उसी तरह आप लोगो लगाना है front में then उसके बाद में back side में पूरी तरह किसे लगा लेने के बाद आप लोगो क्या करना है तो वीडियो को देखते रहे और दोस्तो मेरे जो भी haircuts से related videos आते हैं उस पर आप लोग काफी दा प्यार दिखा रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत सारे अभी hair color के haircuts के और hair treatment से related video आने वाले हैं तो आप लोग इसी तरह मेरे वीडियो पर बने रहे हैं ताकि आप लोग को जो भी knowledge में दे सकूँ वो आप लोग लेते रहे हैं ताकि आप लोग का भी काफी दा help हो और share करिए ताकि जो दूसरे लोग हैं जिने नहीं पता है उनका भी काफी दा help हो पाए तो चलिए हम आचुके हैं back side में और उसे back side में भी हम same जैसे scalp में लगा रहे हैं partition निकालते हुए उसी तरह आप लोग को लगाना है वीडियो देखने के बाद भी बहुत लोगों का doubt हो जाता है कि किस तरह हमें use करना है तो आप लोग को जो भी doubt क्लियर करना हो मेरा instagram idea है वहाँ पर आप लोग मुझे message कर सकते हो link आप लोगो description में मिल जाएगा तो अब हम वापस से cream बाद निकाल रहे हैं और ये cream बाद हम लोग use करने वाले हैं length पर तो अब सिर्फ हमें cream बाद use करना है इसमें जो भी हमारा impulse था उसमें का जो भी liquid था उसे आप लोग को mix नहीं करना है बस आप लोगो cream बाद पूरी length पर अच्छी तरीके से मलसिफाई करते हुए लगाना है ताकि हमारे बालों में moisture और smoothness आजाए तो अभी scalp में तो हम लोग ने हमारे जो impuls और cream बाद mix करके हमने लगा है वो तो लगा ही लिया है बट length पर आप लोगो खाली cream बाद लगाना है तो आप लोग confuse बिलकुल मत होना नहीं तो आप लोग क्या करोगे कि इसमें भी impuls का mix कर दोगे और उसके बाद में लगाओगे तो impuls खाली scalp पर काम करता है तो length पर लगा कि उसका कोई मतलब नहीं निकलेगा आप लोग का product जो है वो waste हो जाएगा तो ध्यान दीजे खाली आप लोग को length पर cream बाद ही लगाना है तो cream बाद आप लोग hair spa में कोई भी ले सकते हो anti dandruff से related या for smoothening treatment से related कोई भी आप लोग hair spa का cream ले सकते हो बट laurel का ही लेना तो देखिए अब हमने start कर दिया है हमारा head massage तो जैसे कि आप लोग को पता है कि जो हमने impuls का जो product है उसे scalp में लगा है तो उसे अच्छी तरीके से हम लोग massage के दिरिये पूरे scalp में हम लोग उसे मलसिफाय करेंगे ताकि हमारे scalp में जो भी dandruff और जो भी dryness और पूरी तरीके से निकल जाए तो massage भी आप लोग देख सकते हुआ आप लोग को यह नहीं कि आप लोग को ज़्यादा जोर जोर से massage करना है बहुत ली soft तरीके से आप लोग को massage करना है जिससे कि हमारे client को काफी ज़ा relaxations मिले और उन्हें काफी ज़्यादा आराम मिले तो देखिए मैं किस तरह से finger को बहुती आराम तरीके से उसे मुख कर रहा हूँ head massage और देन उसके बाद में आप लोग को back side में भी करना है पहले front से start करना है देन back में उसके बाद में आप लोग को pressure point भी use करना है जिससे कि कोई भी headache और अगर client को रहे तो पूरी तरीके से clear हो जाए तो देखिए next side में हम लोग आ चुके हैं next side में भी आप लोग को finger से इदम slowly तरीके से देना है और pressure ज़ादा आप लोग को नहीं देना है pressure आप लोग को limited ही रखना है जिससे कि हमारे client को ज़्यादा कोई pressure का problem ना हो तो देखिए अब हम आचुके हैं pressure point पर तो हम लोग पहले foreheads को देन उसके बाद में दिरे-दिरे scalp की तरफ और फिर back side तक, front तक उसी तरह हमें पूरा pressure point को अच्छे तरह किसे use करना है pressure point से जो भी headache से related problem होती हो पुरी तरीके से solve हो जाता है तो इससे आप लोग को हमारे client का relaxation भी हो जाता है dandruff treatment भी हो जाता है और जो भी headache का problem रहे वो भी पुरी तरीके से clear हो जाता है hair spa में head massage काफी ज़्यादा important है तो आप लोग ज़रूर अच्छी तरीके से head massage करिए जिसे कि हमारे client को काफी अच्छी तरीके से relaxation मिल पाए तो देखिए हमने हमारा head massage पूरा pressure point के साथ में complete कर लिया है अब हम आएंगे हमारे steam पर तो steam आप लोग को जादा नहीं देना है बस 5-10 मिट के लिए देना है बहुत लोग 10-15 मिट के लिए रख देते हैं बट इतना आप लोग को नहीं देना है तो देखिए मैं यूज कर रहा हूँ आइकोनिक का steam आप लोग कोई भी brand का ले सकते हैं बट मेरे पास जादा से जादा जितने भी टूल से वो सारे आइकोनिक के हैं तो आप लोग देख सकते हो कि मैं जादा नहीं बस 5-10 मिट के लिए steam दूँगा आप लोग भी इतना ही जादा दीजिए क्योंकि अगर जादा steam देने से hair dry हो सकते हैं अच्छी तरीके से आप लोग को steam देने के बाद में जो भी क्रीम है उसे पूरी तरीके से wash कर लेंगे और देन wash करने के बाद आप लोग को करना है towel dry towel dry करने के बाद में हमें करना है cool blow dry blow dry जो कि आप लोग को ज़्यादा heat नहीं देना है बस आप लोगो नॉर्मल तरीके से जो भी हमारे हैर्स में वाटर है उसे अच्छी तरीके से पूरा निकाल लेना है क्योंकि हमारे हैर्स जो भी गिले हैं उसे लेकर डारेटली क्लाइन गर नहीं जा सकते तो आप लोगो खाली cool blue dry करके जो भी हेर में से water है अच्छी तरीके से निकाल लेना है उसके बाद हम यूज़ करेंगे स्ट्रिक्स का सीरम आप लोग लॉरियल ब्रैंड का या फिर किसी ब्रैंड का भी यूज़ कर सकते हूं ब्रैंड में लॉरियल का नहीं ज़्यादा स्ट्रिक्स का यूज़ करता हूं जो कि स्ट्रिक्स का सीरम काफी ज़्यादा बहतरी देता है तो देखे हमने अच्छी तरीके से blue dry कर लिया और blue dry करने के बाद में हम सीरम देखे किस तरह लगा रहे है आप लोग को serum लगाने के भी technique चाहिए सरीफ length में लगना चाहिए आप लोग को scalp में लगानी कोई जरूत नहीं length में अची तरीके से लगा लीजिये जितना जदा length में लगाओगे उतना ही बहतरीं shine आईगा तो आप लोग देख सकते हो कि हमारे result कितना best आया है shine काफी ज़्यदा अच्छी लग रही है तो पहले देख लग आप लोग ने कि काफी ज़्यदा dry hairs थे बट अभी पूरे hairs अच्छी तरीके से clean हो चुके हैं और hairs में एक bounce look भी आ चुका है तो softness और dryness को पूरी तरीके से आप लोग को dryness हटाना है तो softness लाने के लिए आप लोग को ये hair spa जूज करना पड़ेगा तो चलिए इसी तरह आप लोग के लिए वीडियो लाता रहूँगा ये hair spa का वीडियो कैसे लागा कामेंट्स करके जरूर बताना और दोस्तो स्क्रीन पर जो भी वीडियो आ रहा है उसे देखकर आप लोग और भी ज़्यादा नौलेज ले सकते हो आप लोग के लिए मैं इसी तरह नए-ने वीडियो लेकर आता रहूँगा जो भी hair treatment से related या फिर hair cut से related होंगे आप लोग भी अपने प्यार बनाए रखिए और इसी तरह आप लोग प्यार देते रहे तो चलिए मिलते हैं नेक्श वीडियो में बाई-बाई टेक केर